Judiciary के एग्जामिनेशन में एक बहुत बड़ा चैलेंज ये होता है कि मैं कौन से स्टेट का पेपर दूं। मेरे पास इतने सारे स्टेट्स हैं, मैं अगर सब में जुट गया तो मेरी तैयारी इफेक्ट हो जाएगी, और अगर मैं सिर्फ एक की तैयारी करूं तो कहीं कोई अपॉर्चुनिटी तो नहीं निकल जाएगी। आइए डिस्कस करते हैं। देखो, सबसे कॉमन चीज ये है कि बंदा जिस स्टेट में रहता है उस स्टेट में जज बनना चाहता है। कारण ये कि बहुत सारे लोग जज बनना चाहते हैं for the power, for the for the रुतबा that it comes up with, right. आप जिस स्टेट में हो, आपकी जान पहचान के लोग हैं, आपके रिलेटिव्स हैं, आपके दोस्त हैं, उन्हीं के बीच में आप ये दिखाना चाहते हो कि मैं जज हूं। और ये एक बहुत बड़ा रीजन होता है बच्चों का Home State चूज करने का। पर मेरा एक सजेशन ये भी है कि Home State चुनने का एक बहुत बड़ा कारण आपके मन में होना चाहिए, that is कि क्योंकि मैं इस स्टेट का हूं तो मुझे इसकी जानकारी ज्यादा है, और उसी हिसाब से आपकी तैयारी भी होनी चाहिए कि अगर मैं मध्य प्रदेश में हूं तो एम पी में कितने जिले हैं, कितनी तहसीलें हैं, कितनी नदियां हैं, कितने नेशनल पार्क्स हैं। बेसिक तो मुझे कम से कम पता होना चाहिए अपने स्टेट के बारे में, क्या फेस्टिवल्स हैं, क्या भाषाएं बोली जाती हैं, क्या कस्टम्स हैं, क्या ट्राइब्स हैं, because इन्हीं सब जगहों पर मेरी पोस्टिंग होगी और इन सारी चीजों के बारे में प्रॉपर इंफॉर्मेशन मुझे होना बहुत जरूरी है। Once you know that, this will give you an edge in the interview, and more specifically in the states जहां पर जीके पूछा जाता है, वहां पर भी ये आपको एक एज देगा अगर वहां local G K part of the syllabus है। Point number two is, अगर आप Home State नहीं चूज करना चाहते हो या Home State के अलावा कुछ और चुनना चाहते हो, the suggestion is कि सिलेबस के बेसिस पर डिसाइड करें। Syllabus and type of paper, एक ही टाइप के क्वेश्चंस आपको कई बार देखने को मिलते हैं, राइट। जैसे यूपी और बिहार में साथ में टारगेट कर रहा हूं तो मेरा जीके एक साथ कवर होता जा रहा है दोनों स्टेट्स के लिए। अगर मैं हाइपोथेटिकल क्वेश्चंस तैयार कर रहा हूं दिल्ली के लिए तो मेरा हरियाणा भी तैयार हो रहा है और साथ ही साथ मेरा यूपी भी तैयार हो रहा है। अगर मैं एमपी के प्रिपरेशन कर रहा हूं तो मेरा राजस्थान भी कुछ हद तक हो रहा है और छत्तीसगढ़ भी to a large extent prepare हो रहा है, राइट। सो इस तरीके से सिलेबस और टाइप ऑफ क्वेश्चंस को देखते हुए, टाइप ऑफ क्वेश्चन पेपर को देखते हुए आपका दूसरा प्रेफरेंस डिसाइड किया जा सकता है। या अगर जैसे आप हिमाचल प्रदेश की तैयारी कर रहे हैं तो कुछ एक्सरसाइज आपको अपने आप करनी पड़ेगी अपने स्टेट के पीवाईपीज देखते हुए। फॉर एग्जाम्पल, अगर आप हिमाचल प्रदेश की तैयारी कर रहे हैं तो दिल्ली के अकॉर्डिंग उसकी तैयारी की जा सकती है। अगर झारखंड की तैयारी कर रहे हैं तो एमपी राजस्थान की तर्ज पर उसकी भी तैयारी की जाएगी। हां, सिलेबस में थोड़ा बहुत अंतर आ सकता है, पर टाइप ऑफ क्वेश्चंस को हमें देखते हुए चलना पड़ेगा। कई बच्चों के लिए फ्यूचर प्रॉस्पेक्ट एंड प्रेजेंट बहुत ज्यादा मैटर करता है, जो करना भी चाहिए।
कहने का मतलब कि आपको जल्दी से जल्दी जज बनने की आवश्यकता है। कितनी फ्रीक्वेंटली वैकेंसीज आती हैं, कितने ज्यादा नंबर में वैकेंसीज आती हैं और कहां पर आपको एज मिल सकता है, ये सोच करके चलिए। क्योंकि कई स्टेट्स में language is a part of the syllabus, कभी ग्रामर के फॉर्म में, कभी ट्रांसलेशन के फॉर्म में, कभी एसेज के फॉर्म में। और अगर आप ऐसी भाषा जानते हैं जो पूरे भारत में बहुत कॉमनली नहीं बोली जाती, तो उन स्टेट्स को टारगेट करना आपके लिए बहुत बेनिफिशियल साबित हो सकता है। और सबसे जरूरी बात मैं आज आपको इस वीडियो में बता दूं कि यह सारा ट्रेंड अपनी जगह पर है। आपको दो से तीन स्टेट्स टारगेट करने के लिए एक बहुत फायदेमंद चीज है, पर फिर भी अपने दिमाग में यह बिठा करके चलिए कि आज की तारीख में तैयारी सिर्फ स्टेट की नहीं होती। स्टेट की तैयारी is only a part of it, तैयारी judiciary की होती है, क्योंकि हर स्टेट धीरे धीरे सिलेबस के मामले में एट पार आ रहा है, लेवल ऑफ डिफिकल्टी हर स्टेट में बढ़ रही है। अगर आप सिर्फ उसी स्टेट के पीवाईपीस पे रिलाई करके चलते हैं तो शायद आपकी तैयारी थोड़ी सी अधूरी रह जाए। आपको तैयारी जुडिशियल सर्विसेज की करनी है, सिर्फ स्टेट की नहीं। स्टेट चुनना है अपने एग्जाम की प्रिपरेशन को स्ट्रीमलाइन करने के लिए, लेकिन उसके हिसाब से सिर्फ उसी पे चिपक करके हमें तैयारी नहीं करनी। I hope this video was helpful. Do let me know if you have any questions. Like this video, share it with someone who may need it. Thank you so much. Bye bye.